दोस्तो 25 एपरिल आज की तमाम बड़ी कबरें हम देखने वाले हैं सभी महतोपूर्ण समाचार आपको इस वीडियो में मिलने वाली है फिर भी आप नए विज़र हो तो चैनल से जुनने के लिए सब्सक्राइब करो और बाजू की बेल आइकन भी क्लिक करो कि आपको तुरं में अभी तब अठाइस लाग पैतालिस अजार आठसो बनसाट लोग इससे संक्रमित हो चुके है और एक लाग सतानवे अजार आठसो चैनलिस लोगों ने अपनी जान इसमें गवा चुके है इसमें से जो रिकवर्ड हुए केसेस है वो है आठ लाग ग्यारा जार चेसो च 630 इसमें से 780 लोग ऐसे जिनकी जान भी वह अपनी गवात चुके है और इसमें से रिकवर्ड जो हुए है वह है पाच यह चार्सो ठों लोग इसमें से रिकवर्ड हो चुके तो यह भारत का है वोल्ड़ोमिटर के साइट से यह अपडेट आपको दिये जा रहा है इसके बाद में हम सभी अब ब्रेकिंग नूस देखेंगे वन बाइवन सरकार ने लॉक्डाउन में दी बड़ी राहत जानते है किस-किस दुकानों को बाद जारों में जो है अभी जूट मिलने वाली है तो बड़ी कबर है सरकार ने दिया दुकाने को जारी किये गए आदेश के मताबिक शवरों में वैसे भी सभी दुकान खुलेगी जो मॉल एश्वापिंग कांप्लेक्स में नहीं यह तो शॉपिंग कांप्लेक्स या फिर मॉल इसमें जो दुकान है वो छोड़के बागी सभी दुकाने अब तो मास लगाना आनिवारे होगा अब जरूरी चीज़े जो है उसके साथ ही गर्ज जरूरी जो चीज़े है उसकी भी दुकाने खोलने की इजाज़त सरकार ने दे दिये इसके बाद की हम निउस देखते हैं तो केंद्र के बाद अब योगी सरकार का करमचारियों को जटका डिये पर लगाई रोक आप सभी को पता है देश में जो है आर्थिक हाला अभी कुछ ठीक नहीं है उसके ही यूपी सरकार ने करमचारियों को और पेंशन भूगयों के लि दुकाने खुली रहेगी या बंद रहेगी तो क्या है इसके जूड़ी ख़वर गुर्वा मंत्रालय ने शुक्रवार देर रात लॉकडाउन टू में रियाइद देने का आदेश जारी किया है इस आदेश में सभी दुकानों को खुलने की इजादत दे दी है लेकिन माल्स और शापिंग कॉंपलेस को अभी इंतजार करना पड़ेगा शलून शराप की दुकाने को भी खुलने की अनुमती अभी तक नहीं है सामान की जो भी दुकाने उसे अभी तक अनुमती नहीं मिली, अगली ख़वर के तरफ रुख करते हैं, अमेरिका में ऐसे लोगों की मोह इसके बाद में अगली खबर के के तरब रूप करते हैं, कोटा के चात्रों के अलावा बाहर फसे बीएर के 17 लाग लोगो पर भी सरकार का ध्यान है, बीएर सरकार का, क्या है न्यूस देखते हैं, बीएर के मंतरी संजेजाय ने काया कि लॉटडाउन खत्म होने का इंतजार है, उसके बाद सरकार पहली प्र बाहर राजों में फसे हुए है इसके बाद के खबर के तरफ रूप करते हैं बाहर पसे मजदूरों के खाते में पईसे डालने का क्या है प्लान बीर सरकार पईसे डालने वाली है सभी मजदूरों के खाते में जो बाहर पसे है तो क्या है इस न्यूस के सच्चा ही देखते है तो संजे जाय ने कहा है कि बियार सरकार से बियार में ही नहीं बलकि बियार से बार जो फसे मजदूर की भलाई में भी दिन रात लगा रही है उनके खाते में भी पैसे ट्रांसपर किये जा रहे है बियार सरकार ने अब तक 6,000 करोड रुपए दिये उन्होंने कहा कि 20 लाग से ज्यादा मजदूर के खातों में ऐसे जाएगा जो मजदूर प्रदेश ये बाहर है उनके भी खातों में अब ऑइसा डाला जाएगा इसके बाद के खरबर के दरब रोख करते दोस्तों संजे कोटारी बने है नए सी वी सी रास्ट्रपती रामनात कोविन ने इने दिलाई है शपत तो ऐसे ही फटापट खबरे आपको रोज मिलते रहेंगी ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले है रास्ट्रपती भवन में रास्ट्रपती रामनात कोविन ने उने शपत दिलाई इस दवरान प्रदान मंत्री नरेनर मोदी उपर रास्ट्रपती वेंका एनाइडू और अन्य लोग मौजूद थे कोरोना वाइरस की वज़े से समारों में मोजूद सभी लोगों ने अपने अपने चेहरे पर जो है मास्त लगा रखा था इस दवरान सोशल डिस्टेंगिंसिंग का भी पालन किया गया था तो यह सभी तमाम कफिर हमने जानी है तो वीडियो को एक लाइक तो बनता है और शेयर भी कीजिए धन्यवाद जय हिन जय भारत